चाड़क के IIS Academy में आप सभी का स्वागत है आज हम बात करेंगे भारत की नमामी गंगे पहल के बारे में जिसे अंतराष्टी अमानेता प्राप्त हुई है भारत के नमामी गंगे पहल को सयुक्त राष्ट्र प्रैवरन कारेकरम यानि की United Nation Environment Program और सयुक्त राष्ट्र खाद्य और क्रशी संग्ठन द्वारा चलाए गए एक Global Movement के तहर टोप 10 World Restoration Flagship में स्थान दिया गया है World Restoration Flagship को United Nation Decade on Ecosystem Restoration के बैनर के तहट जारी किया गया है नमामी गंगे परियोजना गंगा नदी के प्रदूशन को कम करने और इसे पुनर जीवित करने के उदेश से चलाई गई थी जिसे आज United Nation द्वारा भी सराहा जा रहा है वर्ड के Top 10 Restoration Flagship के बारे में अगर बात करें जिने ये मिला है तो उसमें Pre-National Atlantic Forest Pack, आबुधाभी Marine Restoration, Great Green Wall for Restoration and Peace, गंगा रिवर रिजुविनेशन, Multi-Country Mountain Initiative, Small Island Developing State Restoration Drive, अतल्या डाला कंसर्वेशन इनिशियेटिव, Central American Dry Corridor, Building with Nature in Indonesia और शान्शुई इनिशियेटिव इन चाइना ये Top 10 World Resolution है जिने ये फ्लैक्शिप दिया गया है अब हम बात करेंगे हाइलाइट्स के बारे में वर्ड रेस्टोरेशन फ्लैक्शिप ग्लोबल लेवल पर उन परियोजनाओं को मानेता देता है जो प्राकर्तिक दुनिया को रिस्टोर करने में एहम भूमी का निभाती है United Nation Decade on Ecosystem Restoration 2030 तक जारी रहेगा जो स्तत्विकास लक्षों को प्राप्त करने की समय सीमा भी है इसके अलावा इस World Restoration Flagship का समन्वे The Pact for the Restoration of the Atlantic Forest और Pre-Nation Network for the Restoration of the Atlantic Forest द्वारा किया जाता है नमामी गंगे पहल को दुनिया भर के 70 देशों में से ऐसी 150 से जादा पहलों में से चुना गया है इसलिए ये और भी अधिक महत्तपूर हो जाता है अब हम बात करेंगे नमामी गंगे परियोजना के बारे में नमामी गंगे परियोजना के शुरुवात वर्ष 2014 में केंद्र सरकार द्वारा की गई थी इस पहल के शुरुवात गंगा नदी के प्रदूशन को कम करने और इसे पुनर जीवित करने के उदेश्य से की गई थी इस परियोजना को 20,000 करोड रुपे के बजट के साथ एक प्रमुक कारेकरम के रूप में शुरू किया गया था इस परियोजना के तहट उत्राखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, जारखंड, हरियाना, हेमाचल प्रदेश, दिल्ली, पश्यम बंगॉल और राजस्तान सीविज परबंदन परियोजनाय संचालित की जा रही है इसके अतरिक 98 सीविज परियोजनाय है जो कम्प्लीट की जा चुकी है इसके साथ ही आज का हमारे टॉपिक यहीं पर कम्प्लीट होता है हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें शे मैं बार कए आप बस्वाएब कर चैनल कर दो लाइस ने खीक चात्ते है